स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। Toyota Taisor हमारे सामने खड़ी है। टॉप एंड वेरिएंट ये खड़ा हुआ है वी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। One litre turbocharge petrol engine है, थ्री सिलेंडर इंजन ये हमारे सामने खड़ा है। टोटल आपके चार वेरिएंट आने वाले हैं इस गाड़ी के अंदर। बेस वेरिएंट आता है ई, then आता है सेकंड बेस एस, उनमें आपको 1.2 लीटर इंजन देखने को मिलेगा एंड दोनों में ही आपको पेट्रोल एंड सीएनजी दोनों अवेलेबल है। Then ऊपर वाले जो दो वेरिएंट है जी एंड we, वो आपको मिलने वाले हैं वन लीटर टर्बोचार्ज इंजन के साथ। ऑटोमेटिक है मैनुअल, वो आपकी चॉइस है। एंड अभी हमारे सामने ऑटोमेटिक खड़ी है top end variant. Ex showroom cost करता है twelve lakh eighty eight thousand, करीब तेरह लाख रुपए एक्स शोरूम कॉस्ट करता है इस वाले वेरिएंट का। तो सारी चीज़ें वीडियो में कवर करेंगे। इस प्राइस पॉइंट पर आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिलेंगे इस गाड़ी के अंदर, क्या कुछ माइलेज है, क्या कुछ स्पेस वगैरह है, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो के एंड तक बने रहो। तो की से स्टार्ट करते हैं भाई। कुछ इस तरीके की कीलेस एंट्री के साथ, रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ की आती है, लॉक एंड अनलॉक, ये कुछ आपको कंट्रोल इधर देखने को मिलेंगे। एंड की को रखते हैं पॉकेट में। फ्रंट लुक की बात करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की फ्रंट लुक आपको देखने को मिलती है। रेडिएटर ग्रिल जो है पूरी आपकी ग्लॉसी ब्लैक के अंदर देखने को मिलेगी। सेंटर में आपको मिलता है सिल्वर के साथ टोयोटा का लोगो। इसी की भाई वैल्यू है, सबसे ज़्यादा जो ब्रांड वैल्यू है वो इसी लोगो की है कि लोग आपको फ्रॉन्क्स से छोड़कर टायर पर स्विच कर रहे हैं। फ्रंट कैमरा इधर यहाँ पर आ जाता है एंड ये आपको मिलता है क्रोम का टच। एलईडी डीआरएल आपको मिल जाएंगे एंड ये मल्टी फंक्शनल डीआरएल आपको देखने को मिलेंगे। टर्न इंडिकेटर वगैरह जो है वो इन्हीं में वर्किंग है। आपको मिलते हैं LED headlamps and fog lamp वगैरह की रिक्वायरमेंट रह नहीं जाती है भाई, बिल्कुल नीचे आपको दिए बम्पर में तो फॉग लैम्प की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। फ्रंट में सिल्वर के साथ आपको मिल जाती है स्किड प्लेट। एंड अब बात करें इंजन वगैरह की, तो जैसा मैंने आपको बताया दो इंजन ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, 1.2 litre natural aspirated and 1 litre turbocharge. Power and torque की बात की जाए तो 1.2 लीटर इंजन आपको डिलीवर करता है 86 bhp की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 113 न्यूटन मीटर का। वहीं जो हमारे सामने खड़ा है 1 लीटर टर्बोचार्ज, ये इंजन आपको डिलीवर करता है 99 bhp की पावर एंड टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है 148 न्यूटन मीटर का। तो भाई पावर एंड टॉर्क में तो किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं है, बेस्ट इन सेगमेंट है। वन लीटर इंजन में इतनी power and torque, 148 newton metre का टॉर्क आपको कोई भी गाड़ी डिलीवर नहीं करने वाली है। माइलेज वगैरह भी गाड़ी की शानदार है। ये रही जो क्लेम करती है 21.35 की क्लेम करती है मैनुअल के अंदर एंड जो भी हमारे सामने ऑटोमेटिक खड़ी है इसकी करती है 22.8 की। वहीं अगर आप जाते हैं सीएनजी पर तो भाई ऊपर सबसे अलग यहाँ स्टिकर लगाया हुआ है, best in class fuel efficiency of 28.5 kilometre पर केजी ये है, ये सीएनजी की माइलेज है। एंड ये कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। टायर साइज़ की बात की जाए तो आपको मिलने वाला है डायमंड कट अलॉय के साथ आर सिक्सटीन का टायर साइज। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं, जबकि रियर में आपको मिलने वाली है ड्रम। व्हील आर्च क्लाइडिंग इधर आपको मिल जाती है एंड साइड क्लाइडिंग वगैरह आपको मिल जाती है डोर्स वगैरह पर भी एंड रनिंग बोर्ड वगैरह पर भी। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस।
ओ वगैरह जो है ग्लॉसी ब्लैक के अंदर आपको मिलते हैं एंड ये वाला जो है कार्बन फाइबर डिज़ाइन टाइप का आपका जो है कवर है, ये आपका स्टॉक नहीं है। एलईडी टर्न इंडिकेटर आपका आ जाता है। नीचे आपको मिल जाता है साइड कैमरा, डोर हैंडल वगैरह जो है आपको बॉडी कलर मिल जाते हैं with request sensor, driver and co driver दोनों ही साइड आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाएगा। एंड ये एक स्ट्रैप आपको मिल जाता है क्रोम का जो आपका जाता है क्वार्टर पैनल तक। बी पिलर आपको मिलने वाला है मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये आपका एसेसरी पार्ट हो गया रेन वाइजर वगैरह। टॉप पर आपको मिल जाती है सिल्वर कलर के अंदर रूफ रेल्स एंड ये फंक्शनल नहीं है, ये भाई सिर्फ लुक को एनहेंस करने के लिए एंड थोड़ी हाइट को इंक्रीज करने के लिए यहाँ पर लगाई हुई है। रूफ कैरियर वगैरह आप कैरी नहीं कर सकते। एंड एक और काफ़ी अच्छी चीज़ जो विंडो है आपको यूवी टिंट मिल जाती है। भाई ग्रीनिश सी जो शेड आपको दिख रही है ना, तो ये भाई आपकी काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर दी है टोयोटा ने। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। एलईडी टेल लैम्प आपको देखने को मिलती है एंड एलईडी आपको मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर। सेंटर में आपको मिलता है सिल्वर के साथ टोयोटा का लोगो एंड इसी के जस्ट नीचे आपको मिल जाता है reverse parking camera. We neo drive की बैजिंग आपको मिल जाती है, अर्बन क्रूजर टाइजर की बैजिंग इधर आपको मिल जाएगी। Defogger wiper, high mounted stop lamp, washer आपको मिल गया एंड टॉप पर आपको मिल जाता है body colour shark fin antenna, reflector वगैरह जो है बिल्कुल आपको इधर नीचे दिए हैं। एंड अगेन सिल्वर के अंदर आपको मिल जाती है रियर स्किड प्लेट। एंड अब बात करें बूट वगैरह की तो रिक्वेस्ट सेंसर आता है भाई बेस वेरिएंट से ही, बट अभी बूट हम ओपन कर नहीं सकते। बैटरी जो है गाड़ी की डाउन है एंड बूट आपको मिलता है 308 लीटर का बूट स्पेस आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलने वाला है। एंड जो रियर वाली सीट है वो आप 60-40 स्प्लिट कर सकते हैं अपनी नीड के हिसाब से, बाकी आपका बूट और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। एंड ये आ गई अभी हम इंटीरियर में, ड्यूअल टोन इंटीरियर आपको देखने को मिलता है। मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये रेडिश शेड आपको यहाँ पर दे दिया है। डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ ड्यूअल टोन डोर आपको देखने को मिलते हैं। एंड ये वाला पार्ट यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपका आता है सॉफ्ट टच के साथ, बाकी का पार्ट आपका प्लास्टिक है। ऑल पावर विंडो आपको मिल जाती है, ड्राइवर विंडो आपकी वन शॉट डाउन है, O R V M electric adjustable के साथ आपको फोल्डेबल मिलते हैं विद welcome feature. And ये डिज़ाइन जो आप देख रहे हैं कार्बन फाइबर टाइप का, ये आपका एसेसरी पार्ट है। डोर लॉक आगे सिल्वर के साथ, करीब एक लीटर की बोतल आप यहाँ पर रख पाएंगे, कुछ इतना स्पेस है, डायरी वगैरह के लिए आपको जगह दे दी है। इन्फोटेनमेंट के लिए स्पीकर वगैरह आपको चारों ही डोर्स में मिल जाते हैं। एंड अब बात करें सीट्स वगैरह की तो फुल्ली फैब्रिक सीट आपको मिलने वाली है, काफ़ी सॉफ्ट सी है, सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेबल के साथ आती है। कुछ इस तरीके से बार बार पंप करने के बाद आप height according up down adjust कर पाएंगे। Driver and co driver headrest जो हैं वो आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। एंड अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर तो स्टीयरिंग व्हील आप देखकर फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है एंड ये लेदर कवर का यूज़ यहाँ पर किया है। एंड इधर आपको मिल जाता है ग्लॉसी फिनिश, तो ये काफ़ी प्रीमियम यार यहाँ पर लग रहा है। लेफ्ट में आपको मिल गए मल्टीमीटर के कंट्रोल एंड राइट में आपको मिलते हैं क्रूज कंट्रोल, पैडल शिफ्टर वगैरह भी आपको मिल जाते हैं। एंड ये टिल्ट फंक्शन के साथ स्टीयरिंग आपका आता है। एंड इधर साइड आप देखते हैं तो ये 360 कैमरे के लिए व्यू हो गया, traction control, idle start stop, light leveller and engine start stop आपको इधर देखने को मिल जाएगा। आई बैटरी डाउन है तो इंजन तो हम सॉरी इग्निशन ऑन कर नहीं पाएंगे। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखा दूं, ये कुछ इस तरीके का एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलता है। लेफ्ट में आपको मिल जाता है आरपीएम मीटर एंड राइट में आपको मिलता है स्पीडोमीटर।
फ्यूल गेज आपका एनालॉग हो गया एंड यह हो गया आपका टेम्परेचर एंड ये 3.5 इंचेस की डिजिटल डिस्प्ले आपको मिलती है। डोर वगैरह ओपन है, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है, क्या टेम्परेचर है, क्या टाइम है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इधर दिख जाएगी। एंड सेंटर में आपको मिलता है नाइन इंचेस का touch infotainment screen, Apple CarPlay, Android Auto के साथ एंड ये कुछ सेमी टच कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। एसी पैनल आपका हो गया, इनके ऊपर आपको सिल्वर टच देखने को मिल जाएगा। हजार्ड बटन आपका ये हो गया। क्लाइमेट कंट्रोल के साथ आपका एसी आता है। एंड नीचे आप देखते हैं तो 12 वोल्ट का सॉकेट आपको मिल गया, एक आपको मिल जाता है यूएसबी पोर्ट एंड इधर आपको वायरलेस चार्जर वगैरह भी इस वेरिएंट के अंदर दे दिया है। टू आपको कप होल्डर्स मिल जाते हैं एंड ये सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है। बाकी फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन का ऑप्शन भी है अगर आप 1.2 लीटर पर जाते हैं तो। And manual hand brake, centre में एक आर्मरेस्ट मिलता है स्लाइड फंक्शन के साथ एंड ये सॉफ्ट टच के साथ आता है। ओपनेबल है, ओपन आप करते हैं तो कुछ इतना यहाँ पर स्पेस है। वॉलेट वगैरह, कॉइन वगैरह ऐसा ही कुछ सामान आप यहाँ पर रख पाएंगे, ज़्यादा स्पेसियस ये नहीं दिया है। एंड टॉप पर आप देखते हैं ऑटो डिमिंग फंक्शन के साथ आपको मिलता है I R V M, दो आपको मिल गए, reading lamp and again dashboard आप देखो ऑलमोस्ट आप इसको ट्रिपल टोन यहाँ पर बोल सकते हो। ये आपका मैट फिनिश के अंदर ब्लैक हो गया, ये आपका सिल्वर टच इधर हो गया एंड ये रेडिश शेड आपको यहाँ पर दे दिया है। एंड अब बात करें ग्लव बॉक्स वगैरह की तो ये आप देख लो कुछ इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलने वाला है। डिसेंट इनफ है भाई गाड़ी के हिसाब से, तो कोई दिक्कत नहीं है। ये यहाँ पर आपके कुछ सर्विस बुक वगैरह एंड फर्स्ट एड किट यहाँ पर कुछ ये रखे हुए हैं। एंड अब चलते हैं रियर वाली सीट पर। रियर में आपको क्या कुछ स्पेस मिलता है वो देख लेते हैं, बट उससे पहले अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं हाइट अकॉर्डिंग एडजस्ट। एंड ये आ गई अभी हम रियर में। डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ आपको डोर मिलते हैं। ये वाला पूरा पार्ट आपका आ जाता है सॉफ्ट टच, करीब एक लीटर की बोतल आप इधर भी रख पाएंगे एंड स्पीकर वगैरह आपको मिल जाते हैं। एंड अब बात कर लेते हैं स्पेस वगैरह की। तो नी रूम आप देखो यार, कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करने के बाद ये यहाँ पर कुछ जगह बची हुई है। ज़बरदस्त नी रूम आपको देखने को मिलता है, किसी भी तरीके से आप पेयर अप करो कोई इशू नहीं है। एंड ड्राइवर सीट जो है वो मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट है, 5.6 मेरी हाइट है, उसी के हिसाब से सीट एडजस्ट है, तब जाके इतना नी रूम यहाँ पर बचता है। थाई सपोर्ट आपको अच्छा खासा मिलता है, किसी भी तरीके से आप रिलैक्स बैठो कोई इशू नहीं है। शोल्डर रूम अच्छा खासा मिलेगा, तीन लोग इजीली यहाँ पर बैठ पाएंगे। रियर में तीन हेडरेस्ट जो हैं आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। एंड रियर पैसेंजर के लिए रियर एसी वेंट वगैरह आपको इधर मिल जाएंगे। दो आपको मिलते हैं टाइप सी पोर्ट है एंड एक आपका यूएसबी पोर्ट है फ़ोन वगैरह चार्ज करने के लिए। एंड इधर कुछ आपको स्पेस मिल जाता है फ़ोन वगैरह रखने के लिए। एंड टॉप पर आपको एक रीडिंग लैंप दे दिया, सेंटर में दो रीडिंग लैंप आपको उधर मिलते हैं, एक आपको मिलने वाला है सेंटर में। तो ये थी भाई अपनी रियर वाली सीट, स्पेस एंड कंफर्ट वगैरह की तरह किसी तरीके की कोई दिक्कत है नहीं। तो यार ये थी आपके सामने Toyota Taisor top variant V variant AT transmission के साथ। एक्सशोरूम वगैरह मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, twelve lakh eighty eight thousand ex showroom cost करता है इस वाले वेरिएंट का। बाकी ड्यूअल टोन पे आप जाते हो तो उसमें ये करीब पंद्रह हज़ार रुपये और आपके बढ़ जाते हैं, thirteen lakh four thousand ex showroom cost करने वाला है। सिक्स एयरबैग आपको देखने को मिल जाएंगे इस वेरिएंट के अंदर। एंड भाई Fastest in this Segment ये गाड़ी हो जाती है वन लीटर टर्बो चार्ज के साथ।
ज़बरदस्त ये गाड़ी है, माइलेज वगैरह भी आपको अच्छी खासी देती है। बाकी आपकी और कोई क्वेरी हो तो शोरूम का एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह मैं आपको वीडियो में शेयर कर दे रहा हूँ, आप यहाँ पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप विजिट कर सकते हैं। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.